नमस्कार किसान साथियों, स्वागत है आपका एक बार फिर से आपके और हमारे YouTube channel Desh ka kisan पर। तो किसान साथियों, हाल ही में जो दिनांक 12 फरवरी 2022 को मध्य प्रदेश में जो बीमा वितरित कार्यक्रम जो संपन्न हुआ है और मध्य प्रदेश सरकार की तरफ से कहा गया है कि 7,600 करोड़ रुपए की राशि जो है हमारे किसान साथियों को की वितरित की गई है। पर किसान साथियों, बहुत सारे किसान बीमे के नाम पर जो है सौ, दो सौ रुपये, ढाई सौ रुपये जो है मैसेज के माध्यम से उन्हें सूचना मिल रही है या बीमे के नाम पर जो है हमारे किसान साथियों को एक निराशा जो है हाथ लगी है, उन्हें निराशा ही देखने को मिली है। क्योंकि बहुत सारे किसान साथी उम्मीद लगाए बैठे थे कि वर्ष 2020 में जो सोयाबीन फसल का जो नुकसान हो चुका था, उस नुकसान की भरपाई के लिए जो हमारे मध्य प्रदेश सरकार ने जो है बीमा वितरित फसल बीमे की राशि जो डालने का सुनिश्चित किया था। तो किसान साथियों, बहुत सारे किसान साथियों को उम्मीद जगी थी कि इस बीमे के मिलने के पश्चात बहुत सारे किसान साथियों की जो समस्या है इस बीमा राशि के मिलने पर उन्हें कुछ राहत मिलेगी। इस बीमा राशि के मिलने पर हमारे किसान साथियों को जो है मध्य प्रदेश सरकार जो है किसानों पर मरहम लगाने का काम जरूर करेगी। पर किसान साथियों, यहाँ पर ऐसा कुछ देखने को नहीं मिला है। हमारे किसान साथियों को 100 या 200 रुपए की राशि देकर सरकार ने हमारे किसान साथियों के हमारे किसान साथियों के एक उम्मीद तोड़ दी है। बीमा राशि के पहले बहुत सारे किसान साथियों को उम्मीद थी कि प्रति बीघे के हिसाब से, यहाँ बात करें हेक्टेयर के हिसाब से पच्चीस से तीस हजार हेक्टेयर के हिसाब से अगर हमें फसल बीमा राशि अगर मिलती है तो किसान साथियों को कहीं ना कहीं बहुत ही एक अच्छा लाभ जो देखने को मिलता। पर किसान साथियों, ऐसा कुछ भी नहीं हुआ और इस बीमा राशि के मिलने पर हमारे किसान साथियों को बहुत ही निराशा मिली। जिस प्रकार इस बीमा राशि का वितरण हुआ है या यूँ कहें कि जिस प्रकार ये बीमा राशि हमारे किसान साथियों को मिली है, एक प्रकार से ऊँट के मुंह में जीरा देने के बराबर हो चुकी है। क्योंकि बहुत सारे किसान साथियों को उम्मीद थी कि बीमा राशि एक बहुत ही एक अच्छी राशि जो मिलेगी, पर ऐसा कुछ यहाँ पे होता नहीं दिख। वहीं बहुत सारी जगह पे जो किसानों को कम राशि मिलने आक्रोश दिखाई दी, बीमा कंपनी के खिलाफ जो है गुस्सा फूट चुका है। बहुत सारी जगह पे किसान आक्रोशित हैं और बीमा कंपनी के खिलाफ केस करने का निर्णय लिया है। दो सौ रुपये तक की राशि मिलने के बाद हमारे किसान साथी जो है बहुत ही मायूस हैं, बहुत ही उन्हें दुख हो। वहीं अगर किसानों की बात अगर सुने तो किसानों का कहना है कि हमने वर्ष 2020 और 21 में एक सौ अट्ठासी रुपये बीघा के हिसाब से बीमा राशि का प्रीमियम जमा किया, पर अभी हाल ही में जो बीमा राशि मिली है ये तकरीबन दो सौ रुपये प्रति बीघा के हिसाब से जो है बीमा राशि मिली है। यह राशि जारी करके बीमा कंपनी ने किसानों के साथ घिनौना मजाक किया। इसी राशि के मिलने के पश्चात, ऐसी कम राशि मिलने के पश्चात किसान का गुस्सा जो है फूट चुका है। यूँ कहें कि किसानों का आक्रोश जो है बढ़ बढ़ चुका है। किसानों की अगर बात करें तो किसानों ने कोर्ट में दावा ठोकने की बात भी कही है। आपको बता दें कि 2020 में सोयाबीन की फसल में मोजक नामक बीमारी का प्रकोप हुआ था, जिसकी वजह से सभी फसलें पीली पड़कर सूख गई और फसल उत्पादन भी नहीं हो पाया था, जिसके चलते किसानों को 12 फरवरी 2022 को जो है फसल बीमा की राशि वितरित की गई थी। लगभग 7,600 करोड़ रुपए की जो है बीमा राशि वितरित की गई। वहीं अगर किसानों की बात करें तो किसानों ने लगभग वर्ष 2020 और 21 में तकरीबन पंद्रह हज़ार रुपये या पंद्रह से बीस हज़ार रुपये प्रति बीघे के हिसाब से मान से नुकसान जो है झेलना पड़ता। इसी दौरान शासन ने संकट की स्थिति को देखते हुए पूरे मध्य प्रदेश में सर्वे करवाया था, जिससे किसानों को उम्मीद लगी थी कि इस विषम परिस्थिति में बीमा कराने उन्हें आर्थिक रूप से सहयोग जरूर मिलेगा, पर आने वाले समय में वह खेती को लाभ का धंधा बना सकेंगे। लेकिन वर्तमान समय में जो बीमा राशि जारी की गई उससे किसानों में काफ़ी आक्रोश और कई किसानों ने बीमा कंपनी और शासन पर उचित बीमा राशि जारी नहीं करने पर नाराजगी व्यक्त की है। वहीं किसानों ने क्षेत्रीय नेताओं और शासकीय कर्मचारियों से जो मांग की है कि बीमा कंपनी के खिलाफ उनकी आवाज़ को बुलंद करने में किसानों का सहयोग करें, ताकि बीमा कंपनियां किसानों के साथ जो अन्याय कर रही हैं उसमें किसानों को न्याय मिल सके। किसानों ने यह भी चेतावनी दी है कि अगर उन्हें बीमा कंपनी द्वारा उचित राशि प्रदान नहीं की जाती है तो वह इसके खिलाफ तहसील मुख्यालय पर चरणबद्ध आंदोलन करेंगे और बीमा कंपनियों का बहिष्कार करेंगे। तो किसान साथियों, ये एक बहुत ही निराशा की बात है, बीमा कंपनियों द्वारा जो किसानों के साथ अन्याय किया जा रहा है ये बहुत ही गलत। किसान फसल बोता है और उसकी देखरेख करता है, जैसे कि एक छोटे बच्चे की तरह जो है किसान उस फसल की देखरेख करता है। जब फसल पककर और फसल किसी प्राकृतिक आपदा हुई, ज़्यादा बारिश हुई या किसी भी वजह से जो है फसल खराब होती तो किसान बहुत ही, किसान की जो उम्मीद होती है बहुत ही आर्थिक नुकसान होता है। किसान लगभग पूरे साल मेहनत करता है और उसकी उम्मीद के अनुसार जो फसल नहीं निकलती है, बहुत ही निराशा का सामना करना पड़ता है। तो किसान साथियों, उम्मीद करेंगे कि जो बीमा कंपनी के द्वारा जो है एक दुर्व्यवहार किया जा रहा है हमारे किसान साथियों को, इसको सही किया जाए और उचित राशि जो है हमारे किसान साथियों को मिले। बीमा राशि की जो है एक सही राशि जो है हमारे किसान साथियों को मिले, ताकि उनके नुकसान की भरपाई का कार्य जो है पूर्ण हो सके। वहीं सरकार और बीमा कंपनियों से निवेदन रहेगा कि जो हमारे किसान साथियों जले पर नमक छिड़कने का काम बंद करें और हमारे किसान साथियों को उचित बीमा राशि जो है हमारे किसान साथियों को दें, ताकि उन्हें जो नुकसान हुआ है पूर्ण तरीके से तो नहीं कह पाएंगे कि इस बीमा राशि से हमारे किसान साथियों को संपूर्ण जो है राहत मिलेगी, पर एक महरम का काम जरूर होगा। अगर ये बीमा राशि हमारे किसान साथियों को मिलती है तो फसल बीमा की राशि उनके खाते में आने से संकट के समय में किसानों को राहत जरूर मिल सकेगी। तो किसान साथियों, देखते हैं आगे क्या निर्णय लिया जाता है सरकार के द्वारा और बीमा कंपनियों के द्वारा। उम्मीद करेंगे कि जो बीमा राशि, उचित बीमा राशि जो है हमारे किसान साथियों को मिले। इसी छोटी सी जानकारी के साथ किसान साथियों लेते हैं आपसे विदा। मिलेंगे किसी अगली जानकारी के साथ और देखते हैं कि बीमा कंपनियों और सरकार के द्वारा जो है क्या निर्णय लिया जाता है। आपको समय समय पर इस जानकारी के ऊपर अपडेट जरूर करेंगे, इस पर क्या निर्णय लिया जाता है, अगर कोई उचित जो है जानकारी मिलती है तो हम आपको अवगत जरूर कराएंगे। तो किसान साथियों, वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को जरूर प्रेस कर दीजिए, ताकि आने वाले वीडियो की जानकारी आपको जल्दी मिल सके। मिलते हैं किसान साथियों किसी अगली जानकारी के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।